बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है, जो ज़्यादा भगवान का पूजापाट करता है, वही सबसे ज़्यादा दुखी होता है, जबकि कोई नास्तिक आदमी जो भगवान को नहीं मानता, कभी पूजापाट नहीं करता, कभी संतों का संग नहीं करता, वह सबसे ज़्यादा सुखी जीवन जीता है यह सब चीजे देखकर कभी कभी तो ऐसा लगता है कि भगवान ही गलत है भगवान का न्याय ही गलत है यह कोई कहानी नहीं यह हर किसी के साथ होता है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को इसके पीछे के कारण के बारे में बताने वाले हैं भगवान स्री कृष्णा ने स्वय में इसका उत्तर दिया है कि आखिर ज्यादा पूजा पाट करने वाले लोग दुखी और परेशान क्यों रहते हैं इसका उत्तर भगवान कृष्णा ने श्रिमत भगवद गीता के माध्यम से बड़ी इस्पष्टता के साथ बताया है तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों बात द्वापर यूग किया है जब भगवान स्री कृष्ण और अर्जुन के बीच समवाध हो रहा था तब अर्जुन ने भगवान स्री कृष्ण से पूछा हें बाध हो जो लोग ज़्यादा पूजापाट करते हैं वो ज्यादा तर दुखी और परिशान क्यों रहते हैं इसके पीछे कारण क्या है जबकि वो लोग जो भगवान का नाम भी नहीं लेते भगवान का स्मरण भी नहीं करते वो लोग हमेशा गलत कारे करते हैं उन लोगों को जीवन में सुख मिलता है इसके पीछे का रास से मुझे समझाने का प्रयास करें तब भगवान स्री कृष्ण ने एक छोटी सी कहानी के माध्यम से और जुन को इसका उत्तर दिया आईए जानते हैं उस छोटी सी कहानी के बारे में एक गुरू की दो सिश्य थे दोनों ही पढ़े लिखे और विद्वान थे दोनों में सिर्फ फर्क इतना था कि एक भगवान को मानने वाला था और दूसरा भगवान को न मानने वाला था नास्तिक था एक ऐसा था जहां पर भगवान की कथा होती थी जहां सत्संग होता था जहां भजन होता था वहां दोड़ा चला जाता था और भगवान की पूजा पाठ करने लगता था दूसरा सिस इन सब चीजों से काफी दूर था वो सराब पिया करता था वैश्याओं के हाँ जाया करता था सारी बुरी आदतें दूसरे शिश में थी एक दिन क्या हुआ कि जब वो सिस सराब पी कर अनाप शना बोलते हुए रास्ते में पैदल चलते हुए अपने घर को जा रहा था अचानक उसको रास्ते में पैसो से भरा एक बैग मिल जाता है उसकी खुशी का ठीकाना नहीं रहता वो जोर जोर से चिलाते हुए सब को बताता है आज मुझे पैसो से भरी बैग की थैली मिल गई है मेरा जीवन सफल हो गया इन पैसों से अपने जीवन की आवशक्ताओं की पूर्ती करूँगा वहीं दूसरा मित्र मंदिर से भजन करते हुए अपने घर को जा रहा था अचानक उसकी पैर में एक बड़ी काटी चुप जाती है रख निकलने लगता है ठीक उसी समय दूसरा शिष्य भी वहाँ पहुंच जाता है और हसते हुँ उसको बोलने लगता है क्यों तुम ही हो न जो सबसे ज़्यादा पूजापाट करते हो भगवान का बजन करते हो क्या दिया तुमारे भगवान ने मुझे देखो मैं कभी मंदर नहीं गया ना ही मैंने कोई अच्छा काम किया है मेरे घर में भगवान का मंदर भी नहीं है मैंने कभी अपने घर में सत्य नरायन भगवान की कथा नहीं कराया भगवान के सामने कभी माथा नहीं टेगा फिर भी मैं कितना संपन हूँ, अमेर हूँ, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, सबसे ज़्यादा सुखी जिमन मैं ही जी रहा हूँ, अच्छे शिस्य को उसकी बात चुबने लगे, उसने मनी मन भगवान से प्रातना किया, या तो सच बोल रहा है, मैं कितना पुजा पाट करता हूँ, और वह कुछ नहीं करता, फिर भी कितना सुखी है, इतना सोचते हुए, वह अपने गुरु के पास चला जाता है, और यही प्रशन गुरु से करता है, गुरु जी मुस्कुराते हुए बोलते हैं, भगवान जो कर अच्छे के लिए करते हैं, जिसकी जैसी योग्यता होती है, उसको उसीक अनुसार फल देती हैं, अब तुम्हारे प्रशनों का उत्तर तुम जानते हो, भगवान ने पैरों में ही क्यों काटे चुबाए, और उसको पैसे से भरी हुई बैक क्यों मिली, सुनो, तुमने पिछले जन्में बहुत पाप किया था, इसलिए तुम्हारी आज मौत होने वाली थी, तुम बच गए, क्योंकि तुम मंदिर गए थे, तुमने भगवान की पूजा की थी, यही कारण है कि तुम्हारी मौत ना होकर सिर्फ एक काटा ही चुबा, अब तुम पूर्व की संपति का मालिक बनने वाला था, मगर इस जन्म में उसने कोई भी अच्छा कारे नहीं किया, इसलिए पूर्व जन्म के फल कनुसार उसको थोड़े से पैसे मिले, जबकि वो अर्वो का संपति का मालिक बनने वाला था, भगवान को दोस देना छोड़ दो, अपने आप सुधर जाएगा, इस प्रकार उसकी आखे खुल गई, और वो फिर से फुजा पाठ में लग गया, दोस्तों मैं आपसे एक विनमर निवेदन करता हूं, कि अगर आप वाकई में भगवान कृष्णा जी को अपने दिल से मानते हैं, तो इस वीडियो को लाइक क पैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, इवं कॉमेंट बॉक्स में लिखेगा, जय स्री कृष्णा